उधारण 23 दी गई आकरिती में PQ वृत की स्पाश रेखा है यदि AOB वृत का व्यास है तथा कोण SAB बरबर 50 अंश है तो कोण ASP ग्याद कीजिए हल यहाँ पे कोण B SQ बरबर कोण SAB बरबर 50 अंश है जो की एकांतर वित्ताखंकी के परिमाब द्वारा हमने बताया है एक आंतर व्रित्खंड के परिमाब द्वारा उसी तरह से हम यह कह सकते हैं कि A कोण ASB जो की 90 अंश है तो यहां हमने व्यास द्वारा बना कोण लिया यहां पे 90 अंश और ASB बरबर 90 अंश व्यास द्वारा बना कोण अब हम त्रिभुच ASB में त्रिभुच के अंतर कोणों का योग लेंगे यह कोण A B S धन कोण A S B धन कोण B A S बरबर 180 अंश या कोण A B S धन कोण A S B हमारे पास 90 अंश है उसी तरह से कोण B S हमारा पचास अंच बराबर 180 अंच और कोण A B S नब्य अंच धन पचास अंच आपका हो जाएंगा 140 अंच बराबर 180 अंच उसी तरह से कोण A B S 140 अंच का पक्षानतर करेंगे तो 180 अंच रिन 140 अंच बराबर 40 अंच जो की कोण A S P जो है वो कोण A B S के बराबर है यह हमारा जो है एकांतर एकांतर व्रित खंड के परिमाव द्वारा हमने बताया है इसलिए कोण A S P जो है इसका मान 40 अंच होगा क्योंकि A B S का मान 40 अंच है तो कोण A B S के स्थान पर हम 40 अंच लिए इसलिए कोण A S P का जो मान है वो 40 अंच होगा यही सुधारण का हल होगा झाल